नमस्कार दोस्तों, KK Exam Fight में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी सही होंगे। चलिए दोस्तों, आज मैं cits entrance exam के लिए electrician theory से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूं, जो कि दोस्तों अरिहंत बुक से ये प्रश्न लिए गए हैं। दोस्तों cits entrance exam में 75 प्रश्न ट्रेड थ्योरी से पूछे जाएंगे, जो कि 25 प्रश्न आपके जीके, मैथ, रीजनिंग से पूछे जाएंगे। सबसे ज़्यादा आपका electrician theory से यानी ट्रेड थ्योरी से 75 प्रश्न पूछे जाएंगे। उसमें हम टॉपिक वाइज रोज़ एक टॉपिक प्रश्न को हल करेंगे, जो कि आज हमने cell और battery से प्रश्न लिए हैं। एक दिन में एक टॉपिक हम प्रश्न हल करेंगे, जो कि आपको बाद में जो टाइम मिलेगा आप उसमें रिवीजन करेंगे। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। जब किसी मतलब जब विद्युत अपघटन से धारा प्रवाहित होती है तो धारा से किस प्रकार का प्रभाव उत्पन्न होता है? राइट आंसर रासायनिक प्रभाव। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसी इलेक्ट्रोड पर जमा हुए पदार्थ का द्रव्यमान डैश डैश के समानुपाती होता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी, धारा की मात्रा। अगला प्रश्न है, विद्युत रासायनिक तुल्यांक के संदर्भ में कौन सी परिभाषा सही है? राइट आंसर है दोस्तों, यह प्रति इकाई हाइड्रोजन की मात्रा के लिए किसी तत्व का मुक्त हुआ अनुपात होता है। अगला प्रश्न है, वैद्युत अपघटन में कैथोड पर एकत्र होने वाले पदार्थ का द्रव्यमान। राइट आंसर धारा के परिमाण और विद्युत रासायनिक तुल्यांक के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, इलेक्ट्रोलाइट की अवस्था को व्यक्त किया जाता है। राइट आंसर आपेक्षिक घनत्व के रूप में। अगला प्रश्न है, किसी विद्युत अपघटन से एक कूलाम के विद्युत से निक्षेपित पदार्थ की मात्रा को डैश डैश कहते हैं। राइट आंसर विद्युत रासायनिक तुल्यांक। अगला प्रश्न है दोस्तों, विद्युत अपघटन में अशुद्ध जल का प्रयोग ही क्यों मतलब प्रयोग ही क्यों किया जाता है? राइट आंसर है, यह स्थानीय क्रिया को रोकता है अथवा मंद कर देता है। अगला प्रश्न है, battery के विद्युत अपघटन की अवस्था डैश डैश के पदों में जांच की जाती है। राइट आंसर आपेक्षिक घनत्व। अगला प्रश्न है, विद्युत अपघटन की विधि में मुक्त या एकत्रित पदार्थ का द्रव्यमान धारा व समय के समानुपाती होता है। अगला प्रश्न है, विद्युत अपघटन विधि में निक्षेपित द्रव्यमान एम की गणना करने के लिए कौन सा सूत्र लगाया जाता है? राइट आंसर एम बराबर जेड आई टी. अगला प्रश्न है, प्राथमिक सेल के इलेक्ट्रोलाइट में उपस्थित अशुद्धियों के कारण सेल की प्लेट्स में आंतरिक शॉर्ट सर्किट उत्पन्न हो जाता है, जो स्थानीय क्रिया कहलाता है। अगला प्रश्न है, चित्र में दर्शाए गए सेल के अवयवों का मिलान कीजिए। राइट आंसर है दोस्तों, देखिए दोस्तों इसमें मैं आपको समझा देता हूँ, जो कि ए आपका जिंक मतलब कार्बन की एनोड है, और बात करते हैं बी की, ये जिंक कैथोड है। अब बात करते हैं सी की, सी जो है आपका इसमें मैग्नीज डाइऑक्साइड है, जो कि आप देख सकते हैं। अब बात करते हैं डी की, डी जो है आपका इसमें अमोनियम क्लोराइड का घोल है, और ई जो कांच का पात्र है, जो कि इसमें राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, सरल वोल्टाइक सेल में उत्पन्न दोष का नाम क्या होता है जो जिंक प्लेट अशुद्धि की उपस्थिति के कारण होता है? Right answer option number B स्थानीय क्रिया। अगला प्रश्न है, बैटरी अपघटन के आयतन बैटरी अपघटन में आयतन के अनुसार लगभग डैश डैश सल्फ्यूरिक अम्ल व जल होता है। दोस्तों सल्फ्यूरिक अम्ल आपका 35% होता है और जो पानी होता है वो पैंसठ प्रतिशत होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बैटरी के ताप में वृद्धि के वृद्धि से अपघटन के विशिष्ट गुरुत्व पर क्या प्रभाव पड़ता है? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी घटता है। अगला प्रश्न है, शुष्क सेल में कौन सा पदार्थ विध्रुवक का कार्य करता है? Right answer option number D manganese dioxide. अगला प्रश्न है, प्राथमिक सेल में उत्पन्न होने वाले स्थानीय क्रिया को दो, दोष को दूर किया जा सकता है जस्ता इलेक्ट्रोड पर पारे की परत चढ़ाकर। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सेल प्राथमिक सेल नहीं है? Right answer option number C, lead acid cell. अगला प्रश्न, शुष्क सेल लेक्लांसी सेल का शुष्क रूप में निर्मित रूप होता है। अगला प्रश्न, शुष्क सेल में ऊर्जा परिवर्तन होता है। राइट आंसर रासायनिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में। अगला प्रश्न है, प्राथमिक सेल में ध्रुवाच्छादन को किस प्रक्रिया द्वारा दूर किया जा सकता है? राइट आंसर रासायनिक क्रिया। अगला प्रश्न है, कथन दिया हुआ है जो कि इस तरह के प्रश्न भी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। द्वितीयक सेल का विद्युत वाहक बल कम होता है, क्या आपका ये सही है? इसमें आपको देखना होगा। प्राथमिक सेल का विद्युत वाहक बल अधिक होता है। दोस्तों ये दोनों कथन गलत हैं, जो कि ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है जो कि ये भी कथन से दिया हुआ है, शुष्क सेल का प्राथमिक सेल है, ये बिल्कुल सही है। अब कथन दूसरा देखते हैं, निकिल कैडमियम सेल भी एक प्राथमिक सेल है, ये गलत है, ये द्वितीयक सेल होता है। इसमें आपका कथन ए सही होगा जो कि सत्य है। ऑप्शन मतलब आपका क्वेश्चन 24 नंबर है, द्वितीयक सेल का मुख्य लाभ क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, इसे पुनः आवेशित किया जा सकता है, यानी दोबारा इसको चार्ज करके काम में ला सकते हैं। लेड एसिड सेल की तुलना में निकिल आयरन सेल की दक्षता कम होती है क्योंकि right answer option number C, इसका आंतरिक प्रतिरोध उच्च होता है। अगला प्रश्न है, लेड एसिड सेल पुनः आवेशित किए जाने योग्य होता है क्योंकि राइट आंसर है आपका इसकी रासायनिक प्रक्रिया उत्क्रमणीय होती है। अगला प्रश्न, लेड एसिड सेल की धनात्मक प्लेटें में प्लेट में प्रयुक्त सक्रिय द्रव्य डैश डैश होता है। Right answer option number C P B O two, जो कि लेड ऑक्साइड। अगला प्रश्न, यदि किसी लेड एसिड बैटरी को लंबे समय तक निष्क्रिय रखना हो तो इसका आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बैटरी का इलेक्ट्रोलाइट निकाल कर बैटरी को सुखाकर शुष्क, ठंडे व स्वच्छ स्थान में सुरक्षित रख देना चाहिए। अगला प्रश्न है, चार्जिंग के समय लेड एसिड सेल विद्युत ऊर्जा को परिवर्तित करता है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, रासायनिक ऊर्जा में। अगला प्रश्न, लेड एसिड सेल में सक्रिय पदार्थ होता है। आपका सही उत्तर है option number B, option number D, जो कि लेड पराक्साइड, स्पंजी लेड, तनुगंधक का अम्ल। आपका ये सभी सही उत्तर हैं। अगला प्रश्न, निम्न प्रक्रिया में गैसीय संपन्न होती है। आपका सही उत्तर है option number C, lead acid cell की चार्जिंग प्रक्रिया में। अगला प्रश्न, लेड एसिड सेल के लिए इलेक्ट्रोलाइट तैयार किया जाता है। आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सल्फ्यूरिक अम्ल को जल में घोलकर। अगला प्रश्न है, एक लेड एसिड बैटरी में ऋणात्मक प्लेट का पदार्थ डैश डैश होता है। Right answer option number D, शुष्क लेड। अगला प्रश्न है, चिन्ह में एक्स से इंगित लेड एसिड सेल का भाग का क्या नाम है? आपका इसका सही उत्तर है option number D, terminal post. अगला प्रश्न है, यदि लेड एसिड सेल को लंबे समय तक चार्ज न किया जाए तो उस स्थिति में सेल में कौन सा दोष उत्पन्न होता है? Right answer option number C, कठिन सल्फेशन। अगला प्रश्न, लेड एसिड सेल बैटरी में किस इलेक्ट्रोलाइट का प्रयोग किया जाता है? सही उत्तर है दोस्तों option number C, dilute sulphuric acid, यानी आपका सल्फ्यूरिक एसिड काम में लिया जाता है। अगला प्रश्न है, लेड एसिड बैटरी के टर्मिनल किस धातु के बनाए जाते हैं? Right answer option number B, सीसा। अगला प्रश्न, बैटरी के कवर में वेंट प्लग में छिद्र किस लिए बनाया जाता है? आपका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, बैटरी की सुरक्षा व गैस बाहर निकालने हेतु। अगला प्रश्न, लेड एसिड बैटरी को ए एच क्षमता बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अधिक संख्या में प्लेटें प्रयोग करनी चाहिए। अगला प्रश्न है दोस्तों, जब द्वितीय जब कोई द्वितीयक सेल भार को धारा प्रदान कर रहा हो तो वह अवस्था कहलाती है। Right answer option number C, जो कि डिस्चार्जिंग कहलाता है। अगला प्रश्न है, लेड एसिड सेल का प्रयोग यानी लेड एसिड सेल का उपयोग होता है, कहाँ पर होता है? सही उत्तर option number A auto automobiles में। अगला प्रश्न, लेड एसिड बैटरी प्लेट की शक्ति किस धातु द्वारा प्रदान की जाती है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी एंटीमनी। अगला प्रश्न, लेड एसिड बैटरी में वैद्युत अपघटन से पैदा होता है। Right answer option number D आसुत जल व सल्फ्यूरिक अम्ल। अगला प्रश्न कथन से जो कि दिए गए हैं, चार्जिंग के समय लेड एसिड सेल में से गैस निकलती है, ये बिल्कुल सही है पहला। और चार्जिंग के समय निकिल सेल में से किसी प्रकार की गैस नहीं निकलती है, ये आपका गलत है, जो कि आप सॉरी दोस्तों ये दोनों सही हैं, जो कि कथन फर्स्ट और दोनों सही हैं। चार्जिंग के समय निकल सेल में से किसी भी प्रकार की गैस नहीं निकलती है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। किसी द्वितीयक सेल की क्षमता की इकाई क्या है? Right answer option number D, जो कि एम्पियर घंटा होती है। अगला प्रश्न, जंग को लगने से रोकने के लिए लेड एसिड बैटरी के टर्मिनल पोस्ट पर कौन सा द्रव्य लगाया जाता है? अगला प्रश्न मतलब इसका सही उत्तर है option number C petroleum jelly. अगला प्रश्न है, लेड एसिड बैटरी की ऋणात्मक प्लेट का रंग। Right answer option number B grey होता है। अगला प्रश्न, सेल के आंतरिक प्रतिरोध पर क्या प्रभाव पड़ता है जब सेल से लंबे समय तक कार्य नहीं लिया जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बढ़ जाता है। अगला प्रश्न, डिस्चार्जिंग के दौरान लेड एसिड सेल के वेंट प्लग को खुला छोड़ने पर क्या होता है? Right answer option number A मुक्त रूप से गैस निकलना। अगला प्रश्न है, निकिल आयरन सेल होता है। Right answer option number A तर द्वितीयक सेल। अगला प्रश्न है।